Guys finally Samsung Galaxy A54 5G smartphone के यूजर्स का One UI 6.0 update को लेकर जो वेट है वो अब ओवर हो चुका है, क्योंकि सैमसंग ने इस स्मार्टफोन के लिए रोल आउट कर दिया है One ui 6.0 update को ऑफिशियली इंडिया में। और अपडेट 24 नवंबर 2023 को इवनिंग में जैसे ही रोल आउट हुआ, जैसे ही सैमसंग ने रिलीज किया, मैंने आपको तुरंत कम्युनिटी टैब पर पोस्ट करके इन्फॉर्म कर दिया था। सो अगर आप भी Samsung Galaxy A54 5G smartphone use करें तो आपको जाना है सेटिंग्स में, सॉफ्टवेयर अपडेट में, डाउनलोड एंड इंस्टॉल में, और यहां पर आपको जो अपडेट है वो रिसीव हो जाएगा। और अब देख सकते हैं यहां पर अपडेट चेंज लॉग की बात करें तो यार यहां पर काफी सारे New Changes हमें मिलने वाला है इस अपडेट के बाद में, जिसकी लिस्ट अगर आप देखेंगे तो यार वो काफी लंबी है। तो उसके बारे में बाद में बात करेंगे, उससे पहले यहां पर बात कर लेते हैं अपडेट साइज की। तो देख सकते हैं अपडेट की जो साइज है वो दो जीबी से ज्यादा है, 2376 एमबी की है। और इससे पहले सैमसंग ने दो कंट्रीज में इस अपडेट को रोल आउट किया था, यूके और पोलैंड में। वहां पर भी जो साइज है वो लगभग सिमिलर थी। साथ ही यहां पर हमें फर्स्ट नवंबर 2023 का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच लेवल देखने को मिलने वाला है। तो जल्दी से इस अपडेट को इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के बाद में देखेंगे कि इस अपडेट के इंस्टॉलेशन के दौरान किसी तरह के कोई बग्स तो नहीं है, किसी तरह की कोई प्रॉब्लम एंड इश्यूज तो नहीं है, जिससे आपको अपडेट करने से पहले पता लग पाए। तो यार हमें तो ये रिस्क लेना होता है, क्योंकि आपके फोन में किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। तो जल्दी से इस अपडेट को डाउनलोड करें। उससे पहले यहां पर हम चेक कर लेते हैं, फिलहाल हमारा जो फोन है वो देख सकते हैं A54 5G है। यहां पर हम सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन में अगर जाते हैं तो यहां पर अभी जो फोन रन कर रहा है वो वन यूआई के वर्जन 5.1 पर रन कर रहा है और Android 13 का यहां पर वर्जन है। और अब हमारा जो फोन है वो लेटेस्ट Android 14 में अपडेट होने जा रहा है। तो यहां पर हम इसको जल्दी से डाउनलोड करके इंस्टॉल करेंगे और देख लेते हैं सिक्योरिटी पैच लेवल भी अभी हमारे फोन में फर्स्ट अक्टूबर 2023 का है। तो चलिए जल्दी से अपडेट को डाउनलोड करते हैं। डाउनलोड करने के बाद में इसको इंस्टॉल करेंगे और देखेंगे कि अपडेट के इंस्टॉलेशन के बाद में हमें क्या-क्या नए चेंजेस देखने को मिलते हैं, साथ ही क्या-क्या न्यू फीचर्स मिलते हैं। और इस अपडेट के बाद में क्विक परफॉर्मेंस हम चेक करेंगे कि फोन की परफॉर्मेंस किस तरह की देखने को मिलती है। सो आप अपडेट को इंस्टॉल करने से पहले इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखना। जल्दी से कर लेते हैं अपडेट को डाउनलोड और मिलते हैं इस अपडेट को डाउनलोड होने के बाद में। और ये गाइस एक मेजर अपडेट है, तो हमेशा की तरह इस बार तो मैं आपको बताऊंगा ही कि आपको इस अपडेट को एक ही नेटवर्क से एक ही बार में डाउनलोड करना है, क्योंकि अगर आप पोस्ट कर करके अलग-अलग नेटवर्क से डाउनलोड करेंगे, जैसे एक बार आपने मोबाइल डेटा से इस अपडेट को डाउनलोड किया, दूसरी बार उसको पोस्ट करके आपने अगर किसी वाईफाई नेटवर्क से कनेक्ट करके उसे डाउनलोड किया, तो यहां पर आपकी जो अपडेट फाइल है वो करप्ट हो सकती है। इसीलिए हमेशा की तरह इस बार भी मैं आपको बता रहा हूं कि अपडेट को आपको एक ही बार में एक ही नेटवर्क से डाउनलोड करना है, क्योंकि आपको इंस्टॉलेशन में उसमें किसी तरह की प्रॉब्लम नहीं आएगी।
तो यहाँ पर अपडेट कंप्लीटली डाउनलोड हो चुका है और अब ये रेडी है इंस्टॉल होने के लिए। जल्दी से इसको इंस्टॉल करते हैं। उससे पहले यहाँ पर टाइम चेक कर लेते हैं, 6:51 हो रहा है और साथ ही यहाँ पर जो बैटरी लेवल है वो 95% पर है। तो देखेंगे कि इस मेजर ओएस अपडेट में कितना टाइम लगता है इंस्टॉलेशन में और साथ यहाँ पर जो बैटरी का कंजप्शन है वो कितना होता है। लेकिन हाँ, मेजर अपडेट को आपको इंस्टॉल करने से पहले ध्यान रखना है कि आपके फोन की बैटरी 80% से ज्यादा होनी चाहिए। फिलहाल हमारे यहाँ पर जो बैटरी लेवल है वो 95% पर है और देखेंगे कि हम इस अपडेट को इंस्टॉल होने में कितना बैटरी कंजप्शन होता है। तो चलिए जल्दी से अपडेट को इंस्टॉल करना स्टार्ट करते हैं और मिलते हैं इस अपडेट के इंस्टॉलेशन के बाद। सो Guys Finally हमारा फोन जो है वो कंप्लीट अपडेट हो चुका है और अपडेट यहाँ पर कंप्लीटली इंस्टॉल हो चुका है और जल्दी से हम इसको अनलॉक कर लेते हैं। फोन को हमने फर्स्ट टाइम अनलॉक कर लिया है और अनलॉक करने के बाद में यहाँ पर देख सकते हैं एक नोटिफिकेशन मिला है, you have upgraded to one U I six. अब यहाँ पर हम इसको डन कर देते हैं और डन करने के बाद में यहाँ पर हमारा जो फोन है वो स्टार्ट हो रहा है और यहाँ पर जो स्टार्टिंग प्रोसेस है वो चल रहा है। तो इसलिए हम फोन की जो प्रोसेसिंग है वो कंप्लीट फिनिश होने देंगे और फिनिश होने के बाद में ही हम कुछ भी एक्टिविटी करेंगे, नहीं तो फोन स्टार्टिंग में लैग करेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अपडेट के तुरंत इंस्टॉल होने के बाद में यहाँ पर हमें विजुअली अभी तक कोई चेंजेस देखने को नहीं मिला, क्योंकि यहाँ पर आइकन सभी सेम है और यहाँ पर जो देख सकते हैं जो लेआउट है वो सभी कुछ सेम है। तो मेजर चेंजेस है अपडेट के इंस्टॉल होने के बाद में वो मिलेगा हमें यहाँ पर क्विक पैनल में, जो कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का हो चुका है। लाइट मोड में भी जो I think देखने में यहाँ पर थोड़ा सा लग रहा है कि डार्क मोड वाला फील दे रहा है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि कुछ इस तरह का नोटिफिकेशन पैनल लेआउट हमें देखने को मिला है, जो कि अभी तक यहाँ पर यूज करने में बहुत ही स्मूथ लग रहा है। ये एक्सपेंड करने पर देख सकते हैं कि कुछ इस तरह से एक्सपेंड होता है और यहाँ पर हमें वाईफाई और ब्लूटूथ के जो टॉगल्स है वो अलग से यहाँ पर कर दिए गए हैं। साथ ही यहाँ पर इसको भी पार्ट कर दिया गया है और ब्राइटनेस का जो स्लाइडर है वो यहाँ पर पार्ट कर दिया गया है, जिसमें आई कंफर्ट शील्ड और डार्क मोड वाला फीचर जो है वो यहीं पर दे दिया गया है। उसके अलावा यहाँ पर स्मार्ट व्यू और डिवाइस कंट्रोल का भी जो ऑप्शन है वो अलग कर दिया गया है। तो यहाँ पर ये है notification panel layout one UI six point zero का। इस क्विक पैनल लेआउट की यार मुझे एक बात अच्छी नहीं लगी है, यहाँ पर लाइट मोड में भी देखने में ये ऐसा लगता है कि हमने फोन को डार्क मोड पर स्विच किया हुआ है। वेल, वहां तक तो ठीक है, लेकिन हम एक्चुअल में जब इसको डार्क मोड पर स्विच करते हैं तो यहां पर देख सकते हैं डार्क मोड पर स्विच करने के बाद में फोन में सारी ऐप्स वगैरह सब कुछ यहाँ पर डार्क मोड में स्विच हो जाती है। लेकिन यहाँ पर जब आप नोटिफिकेशन पैनल को डाउन करेंगे तो यार वो एज it is वैसे ही देखने को मिलता है, ओनली यहाँ पर इसका जो बैकग्राउंड है वो डार्क हो जाता है। तो ये हो सकता है किसी किसी को पसंद आए, किसी को नहीं आए। तो पर्सनली मुझे अभी तक यहाँ पर थोड़ा सा ये अजीब सा लग रहा है, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का लुक मिलता है डार्क मोड में। अब मैं इसको फिर से लाइट मोड में लेकर चलता हूँ और फिर से लाइट मोड में लेकर जाने के बाद में देख सकते हैं कुछ इस तरह का लुक देखने को मिलता है। तो यहाँ पर जो पहले हमें ब्लू जो ट्रे मिलती थी, क्या वो आपको ज्यादा पसंद थी या फिर ये आपको ज्यादा सही लग रही है? तो प्लीज एक बार अपनी राय मुझे कमेंट करके जरूर बताना। यहाँ पर हो गई है क्विक पैनल की बात, अब बात करते हैं आइकन्स की। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हैं आइकन्स आपको एज it is same मिलेंगे। यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया कि अपडेट के इंस्टॉलेशन के तुरंत बाद अगर नोटिफिकेशन पैनल डाउन नहीं करेंगे तो कोई भी जज नहीं कर पाएगा कि आपका फोन वन ui 5.1 पर रन कर रहा है या फिर वन ui 5.0 पर रन कर रहा है। तो यहाँ पर विजुअली चेंजेस बहुत ही कम है। और अगर फोन की परफॉर्मेंस की अगर बात करें तो यहाँ पर फोन की जो परफॉर्मेंस है वो अभी मुझे ठीक ठाक लग रही है। देख सकते हैं यहाँ पर नोटिफिकेशन पैनल या फिर ऐप ड्रॉअर को इधर स्लाइड करने पर थोड़ा सा मुझे यहाँ पर ये स्लो फील हो रहा है, लेकिन यहाँ पर कुछ टाइम बाद में I hope कि अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कुछ इस तरह का मुझे एक लैग देखने को मिला है अपडेट के इंस्टॉलेशन के तुरंत बाद में। और यहाँ पर जो ऐप ओपनिंग एनिमेशन है वो भी हल्के हल्के लैग कर रहे हैं। तो हो सकता है ये कुछ देर बाद में ऑटोमेटिकली फिक्स हो जाएंगे, क्योंकि हमेशा मैं आपको बताता ही हूँ कि अपडेट के इंस्टॉलेशन के तुरंत बाद में फोन को यूज करने के कम से कम आधे घंटे के बाद में फोन हमारा जो है वो स्मूथली रन करने लगता है। उससे पहले फोन थोड़ा बहुत लैग करता है, क्योंकि यार samsung है, samsung के फोन की samsung की हिस्ट्री रही है कि samsung का फोन अपडेट के, के तुरंत बाद में कुछ इस तरह से लैग करता है। तो गाइस यहाँ पर पर्टिकुलर वन ui 6.0 update के बाद में ऐप ओपनिंग एनिमेशंस की बात करें तो देख सकते हैं कि ऐप ओपनिंग एनिमेशंस ऑलमोस्ट यहाँ पर सेम है, लेकिन अभी फिलहाल के लिए मुझे एक छोटा सा यहाँ पर जो बग्स है वो देखने को मिल रहा है। जैसे आप यहाँ पर किसी भी ऐप को ओपन करते हैं तो यहाँ पर एक स्क्वायर शेप का यहाँ पर एक फ्रेम नोटिस करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ स्क्वायर शेप का जो फ्रेम है वो हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। मैं आपको वीडियो को स्लो करके दिखाता हूँ।
इस तरह का यहाँ पर एनिमेशन मिला है। I think Samsung ने ये ऑफिशियली हर एक स्मार्टफोन में रिलीज किया है या फिर ये किसी तरह का बग है, तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। उसके अलावा यहाँ पर एनिमेशंस जो है वो मुझे ऑलमोस्ट सिमिलर लग रहे हैं वन ui 5.1 जैसे। और यहाँ पर जो क्लॉक एनिमेशन है वो आप देख सकते हैं वो काफी फास्ट एंड स्मूथ है और ये देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह का एनिमेशन हमें देखने को मिलेगा। ओनली यहाँ पर मुझे एक जो ये स्क्वायर फ्रेम आ रही है वो मुझे थोड़ी सी अच्छी नहीं लग रही है। सो आप मुझे कमेंट करके बताना कि आपको ये जो स्क्वायर फ्रेम है वो आपको अच्छी लग रही है या नहीं लग रही है। पर्सनली मुझे ये सही नहीं लग रही है, हो सकता है samsung इसको इन फ्यूचर फिक्स कर देगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि अभी तक नोटिफिकेशन पैनल में किसी तरह के शटर्स वगैरह नहीं आए हैं, लेकिन ऐप ओपनिंग एनिमेशन वगैरह वो थोड़े से स्लो है। उसके अलावा अगर कैमरा ओपन करते हैं तो कैमरा ओपन होने के बाद में यहाँ पर देख सकते हैं, आपको यहाँ पर शटर स्पीड में बताता हूँ कि शटर स्पीड यहाँ पर मुझे यहाँ पर ठीक ही लग रही है, बहुत ज़्यादा फास्ट नहीं बोल सकते हैं, एज यूजुअल लग रही है। लेकिन यहाँ पर जो इसकी परफॉर्मेंस है वो इसमें इस अपडेट के बाद में स्लो डाउन तो नहीं हुई है। गाइस वो तो फोन को थोड़ा सा लॉन्ग टाइम यूज करूंगा उसके बाद में ही पता चलेगा। उसके अलावा सेटिंग्स के लेआउट की अगर बात करें तो चलते हैं सेटिंग्स में, और सेटिंग्स में भी देख सकते हैं यहाँ पर माइनर से चेंजेस किए गए हैं, जिसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ इस तरह के चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। और यहाँ पर इसके आइकन्स के कलर्स हैं उसको भी थोड़ा सा रिवैम्प किया गया है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको सॉफ्टवेयर अपडेट के सेक्शन में लेकर चलते हैं और डाउनलोड एंड इंस्टॉल वाले ऑप्शन में लेकर चलते हैं। और यहाँ पर हमारा जो अपडेट है वो अभी लेटेस्ट बताएगा, हमने अभी ही जस्ट अपडेट किया है, देख सकते हैं वन ui का वर्जन 6.0 हो चुका है। अब हम सेटिंग्स में जाकर सॉफ्टवेयर अपडेट के सेक्शन में जाकर भी चेक कर लेते हैं। यहाँ पर हम चलते हैं अबाउट फोन में। अबाउट फोन में आने के बाद में सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन में, और यहाँ पर हमारा जो फोन है वो अब आ चुका है वन ui 6.0 वाले वर्जन पर। और साथ ही यहाँ पर जो एंड्रॉइड वर्जन है वो भी हो चुका है Android 14, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके अलावा अगर विजुअल चेंज की बात करें तो यहाँ पर जो अगला विजुअल चेंज मुझे देखने को मिला वो मिला है डिफॉल्ट फोन में। यहाँ पर जैसे कि देख सकते हैं कि फोन जो है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर चेंज हो चुके हैं, क्योंकि samsung ने इस बार वन ui 6 update में जो डिफॉल्ट फॉन्ट है उसे भी चेंज कर दिया है। तो अगर आप सेटिंग्स पे जाकर डिस्प्ले में जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं ब्राइटनेस का स्लाइडर है उसको भी कंप्लीट चेंज कर दिया गया है। और अब यहाँ पर आप जाएंगे फॉन्ट एंड स्टाइल्स में, तो यहाँ पर आपको जो फॉन्ट स्टाइल है वो डिफॉल्ट फॉन्ट देख सकते हैं कुछ इस तरह का देखने को मिलेगा, जो कि इस बार वन ui 6 के साथ में samsung ने इंट्रोड्यूस किया है, जो हमें samsung के हर एक स्मार्टफोन में वन ui 6.0 update के बाद में देखने को मिलने वाला है। हालांकि ये बात अलग है कि samsung के इस स्मार्टफोन में मैं वन ui 6 के फॉन्ट्स जो है वो पिछले काफी टाइम से यूज कर रहा था वन ui 5.1 version पर, लेकिन वेल फिलहाल यहाँ पर ऑफिशियली हमारे फोन में ये जो फॉन्ट्स है वो हमें देखने को मिल चुके हैं। सो यहाँ पर अगले विजुअल चेंजेस की बात करें तो यहाँ पर फॉन्ट्स हो गया, उसके अलावा ये नोटिफिकेशन पैनल हो गया, उसके अलावा आइकन्स वगैरह सब कुछ सेम है। यहाँ पर और कोई भी मेजर चेंजेस मुझे देखने को नहीं मिले। कुछ माइनर से विजुअल चेंजेस हैं, जैसे कि यहाँ पर पहले गैलेक्सी स्टोर हुआ करता था तो यहाँ पर अब ये बिल्कुल शॉर्ट कर दिया गया है, यहाँ पर ओनली स्टोर आपको देखने को मिलेगा। साथ यहाँ पर samsung की कुछ और ऐप्स है जिसे यहाँ पर जो है वो शॉर्ट कर दिया गया है। पहले samsung मेंबर्स I think होता था तो यहाँ पर मेंबर्स कर दिया गया है। तो इस तरह से कुछ छोटे छोटे से यहाँ पर चेंजेस किए गए हैं और इसको कंप्लीट रिफाइन किए गए हैं। और I hope कि Samsung one UI 6.1 update के साथ में इसको और भी पॉलिश करेगा। तो यहाँ पर फाइनल टच जो है वो वन ui 6.0 का one ui 6.1 update के साथ में हमें इन फ्यूचर देखने को मिल जाएगा। अगला विजुअल चेंजेस यहाँ पर मिलता है हमें किसी भी फोल्डर पर टैप करने के बाद में जैसे ये पॉपअप होता है तो यहाँ पर कुछ इस तरह का लेआउट देखने को मिलता है। जो आपको याद होगा कि गुडलॉक एप्लीकेशन में हमें होम अप जाने के बाद में कुछ इस तरह का सेलेक्ट करना पड़ता था। अब यहाँ पर samsung ने बाय डिफॉल्ट यहाँ पर कुछ इस तरह का जो पॉपअप स्टाइल है फोल्डर्स में वो यहाँ पर दे दिया है। तो यहाँ पर हमें सभी फोल्डर्स में कुछ इसी तरह का पॉपअप देखने को मिला, मिलेगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं और एनिमेशन आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का देखने को मिलने वाला है। उसके अलावा यहाँ पर अब आप किसी भी कॉल को करते हैं तो यहाँ पर जो कॉल वाला जो बैकग्राउंड है वो एज it is same है, लेकिन यार ये काफी फास्ट हो चुका है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत ही फास्ट एंड स्मूथ हो चुका है। आपको यहाँ पर विजुअली चेंजेस नहीं मिलेंगे, लेकिन आपको फील होगा कि यहाँ पर जो, जो बहुत ही यहाँ पर इसके जो रेस्पॉन्स है वो बहुत ही फास्ट हो चुका है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर मैंने जो अगला विजुअल चेंज नोटिस किया है वो है यहाँ पर सेटिंग्स पे जाने के बाद में अगर आप यहाँ पर जाएंगे बैटरी में तो यहाँ पर बैटरी के लेआउट को भी कंप्लीटली चेंज कर दिया गया है। साथ ही साथ यहाँ पर अगर आप ऑप्टिमाइजेशन वाले डिवाइस केयर वाले ऑप्शन में जाएंगे, जैसा कि हम यहाँ पर चलने वाले हैं डिवाइस केयर में, तो यहाँ पर आ चुके हैं हम डिवाइस केयर में। तो इसका भी जो यहाँ पर देख सकते हैं इमोजी है वो चेंज कर दिया गया है। तो जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि आपको बाहर की तरफ विजुअल चेंजेस इतने नहीं देखने को मिलेंगे, मतलब आपका फोन अगर इस तरह से होम स्क्रीन पर है और आपने नोटिफिकेशन पैनल को डाउन नहीं किया हुआ है तो कोई भी जज नहीं कर पाएगा कि आपका फोन वन ui 6.0 पर रन कर रहा है या फिर वन ui 5.1 पर रन कर रहा है। जो विजुअल चेंजेस है वो भी हमें इनबिल्ट जो फीचर्स है वहां पर देखने को मिलेंगे, जो कि काफी अच्छी यहाँ पर हमें कुछ इस तरह की रिफाइंड लुक प्रोवाइड कर देते हैं। और इसमें यहाँ पर देख सकते हैं अगर आप नोटिस कर रहे हैं तो यहाँ पर जो सारे फोन्स हैं वो भी बोल्ड हो चुके हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर डिजिटल वेलबींग और पेरेंटल कंट्रोल का भी जो कंप्लीटली यहाँ पर लेआउट है वो चेंज कर दिया गया है। अलावा यहाँ पर गाइस हमें जो अगला विजुअल चेंजेस देखने को मिलता है वो वेदर विजेट में देखने को मिलता है, जिसे कि यार कंप्लीटली यहाँ पर रिफाइन कर दिया गया है। देख सकते हैं अगर आप इसको ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद में यहाँ पर कुछ इस तरह का ग्रेडियंट सा इफेक्ट देखने को मिलेगा और ये कंप्लीटली यहाँ पर चेंज हो चुका है। इस तरह का यहाँ पर बोल्ड फॉन्ट्स के साथ में हमें यहाँ पर कुछ इस तरह का वेदर विजेट देखने को मिलता है, जिसमें और भी ज्यादा इंफॉर्मेशन हमें देखने को मिलेगी। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर कंप्लीटली और भी ज्यादा डिटेल्ड इंफॉर्मेशन मिलने वाली है इस वेदर विजेट के साथ में। और ये देख सकते हैं कि विजेट आपको कुछ इस तरह का देखने को मिलता है। और इसके एनिमेशंस की बात करें तो यहाँ पर इसका एनिमेशंस बहुत ही फास्ट एंड स्मूथ है, जैसा कि आप देख सकते हैं। और यहाँ पर जो इसके क्लोजिंग एनिमेशंस है वो आप देख सकते हैं काफी फास्ट है, जो कि देखने में काफी अच्छे लग रहे हैं। उसके अलावा गाइस यहाँ पर अगला विजुअल चेंजेस की बात करें तो यहाँ पर विजेट्स में अगर आप जाएंगे तो देख सकते हैं विजेट्स के लेआउट को कंप्लीटली चेंज कर दिया गया है। लेकिन यहाँ पर यार samsung से मुझे एक बात में यार बहुत ज्यादा गुस्सा आता है, क्योंकि samsung ने अभी भी इस स्मार्टफोन के लिए स्मार्ट सजेशन वाला विजेट जो है वो ऐड नहीं किया है। जैसा कि आप देख सकते हैं ओनली एस सीरीज के लिए ही वो पर्टिकुलर फीचर है। यहाँ पर ए सीरीज में इतना ज्यादा पे करने के बावजूद हमें स्मार्ट एप्स वाला जो, अ, विजेट है वो अभी भी देखने को नहीं मिलता है। तो samsung की ये स्टार्टिंग से है, कुछ ना कुछ फीचर्स जो है वो samsung यहाँ पर नहीं देता है samsung की ए सीरीज के स्मार्टफोन्स में, जो हमें एस सीरीज में देखने को मिलते हैं। सो विजुअल चेंजेस तो फिलहाल के लिए यही थे। अगर यहाँ पर क्लॉक स्टाइल्स की बात करें तो यहाँ पर सेटिंग्स में चलते हैं। Clock styles as it is same है, यहाँ पर क्लॉक स्टाइल वही है, क्लॉक स्टाइल में यहाँ पर कोई भी चेंजेस नहीं किए गए हैं। तो यहाँ पर फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देख लेते हैं, जो कि यार काफी फास्ट हो चुका है। यार samsung ने इस अपडेट के साथ में इस स्मार्टफोन को यार काफी रिफाइन कर दिया है, जैसा कि आप देख सकते हैं बहुत ज्यादा स्मूथली यहाँ पर ये रन कर रहा है। सो फोन को यूज करने के बाद में इसकी कंप्लीट परफॉर्मेंस, इसके बाद में क्या-क्या आपको New Changes मिलते हैं, क्या-क्या न्यू फीचर्स मिलते हैं, उसको लेकर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा और इसका रिव्यू वीडियो बनाऊंगा, जिसमें मैं आपको इस अपडेट के बारे में कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन दूंगा। सो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस करके रखना, क्योंकि आगे आने वाली वीडियोस आप मिस नहीं करेंगे। सो फिलहाल इस वीडियो को मेरे बनाने का मकसद ये था कि देखिए अभी तक मुझे अपडेट के इंस्टॉलेशन के दौरान किसी तरह की कोई भी प्रॉब्लम नहीं देखने को मिली है। यहां पर अपडेट के इंस्टॉलेशन में कोई भी इशू नहीं है, तो आप डेफिनेटली से अपडेट तो इंस्टॉल कर सकते हैं। लेकिन अपडेट के इंस्टॉलेशन के बाद में कुछ इश्यूज तो नहीं है, कुछ बग्स तो नहीं है, बैटरी बैकअप वगैरह सभी कुछ, वो मैं आपको फोन को कंप्लीट यूज करने के बाद ही बताऊंगा। तो अपडेट के रिव्यू या फिर फीचर्स को लेकर जो वीडियो है वो एक से दो दिन में डेफिनेटली से चैनल पर आ जाएगी। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार क्या कर रहे हो, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि यहां पर आपको इसी तरीके interesting, informative and useful videos की नोटिफिकेशंस आगे भी मिलती रहेगी। सो, यही सब कुछ था इस वीडियो में। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो यार जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। सो मैं मिलता हूं आपसे किसी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में। Thanks a lot for watching.